BSF की मेस में ऐसा क्या हुआ कि सत्यापा को इतना ज़्यादा गुस्सा आ गया, उसने अपने 4 साथियों पे फायरिंग कर दी। इतना ही नहीं, वो इस पे भी रुका नहीं और फायरिंग करते हुए बाहर की ओर दौड़ता है। आखिर में वो खुद को भी ख़त्म कर लेता है। ये एक बड़ी खबर है, लेकिन ये खबर आज की नहीं है। ये खबर कुछ समय के बाद रिपीट होती रहती है और इस खबर की जड़ में बहुत कुछ छिपा हुआ है, बहुत बड़े रीज़न हैं, बहुत बड़े सवाल हैं। मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं सभी का खैर मकदम करती हूँ और एक गुजारिश भी करती हूँ कि पूरा वीडियो देखिएगा ताकि आप ये जान पाएँ कि सत्यप्पा को गुस्सा क्यों आया। आम आदमी को जो फेस करना पड़ता है उनसे ये जवान जो होते हैं ये थोड़े से अलग होते हैं। आम इंसान और फोर्स के जवान के हालातों में काफ़ी अंतर होता है। मेंटल लेवल पे जवानों को मरने और मारने दोनों के लिए तैयार रहना पड़ता है और इमोशनल और जो फिज़िकल स्तर होता है उस पर काफ़ी उनको कष्ट सहना पड़ता है। जवान को अपनी जान का 24 घंटे खतरा बना रहता है, चाहे वो सेना में हो, चाहे वो पुलिस में हो, चाहे वो BSF में हो। हर समय उनको एक खतरा सा बना रहता है और भावनात्मक समर्थन के लिए उनको परिवार की ओर से कोई बहुत ज़्यादा सहयोग नहीं मिलता। फोर्सेस में बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन होते हैं, कायदे कानून का माहौल रहता है वहाँ और अपने अधिकारियों के आदेश के प्रति हमेशा उन्हें अलर्ट रहना पड़ता है। हर वक्त उनके ऊपर एक प्रेशर रहता है, एक कहना चाहिए कि प्रेशर कुकर जैसी स्थिति उनकी बनी रहती है। और कई बार जब उनका ये मानसिक स्तर टूटता है तो वो अपने साथियों और वरिष्ठों के साथ हिंसात्मक कार्रवाई कर देते हैं। छुट्टी ना मिलने और परिवार से दूरी भी इसकी वजह होती है, उनमें डिप्रेशन का बड़ा कारण बनती है। पारिवारिक समस्याओं के दौरान भी उन्हें अपने अनुशासन को बनाए रखना होता है और ड्यूटी देनी होती है, और वो भी काफ़ी कठिन वाली। बेहतर सुविधाएं और तनाव को कम करने की कोशिशें बराबर हर डिपार्टमेंट से की जाती हैं। सेना में भी की जाती हैं, BSF में भी की जाती हैं, पुलिस में भी आए दिन ऐसी वर्कशॉप होती हैं ताकि जो जवान काम कर रहे हैं वो उन बिना तनाव के काम करें। बावजूद इसके बहुत सारे जवान अपनी हिम्मत छोड़ करके मौत को गले लगा रहे हैं। जिस जवान ने ये बुरी घटना को अंजाम दिया है, जिसकी मैंने शुरुआत में बात की थी, सत्यप्पा, उसकी पहचान बीएसएफ बटालियन 144 के कांस्टेबल के रूप में हुई है, जिसका पूरा नाम है सत्यप्पा एसके। और फायरिंग की जो वजह है, जो इनिशियल स्टेजेस पे दिखाई दे रही है, वो ड्यूटी पे विवाद है। खासा एक जगह है अमृतसर में और बीएसएफ का हेडक्वार्टर की मेस में बटालियन 144 के जवान नाश्ता कर रहे थे। इस दौरान बटालियन में एक कांस्टेबल आता है, सत्यप्पा। काफ़ी गुस्से में लाल पीला था। आते ही उसने अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। सत्यप्पा ड्यूटी को लेकर के काफ़ी नाराज़ चल रहा था और इस घटना से हेडक्वार्टर में इस समय हड़कंप मचा हुआ है। जाहिर सी बात है, सभी लोग इस बात को लेकर के चिंतित है, सोच रहे हैं कि इसका आखिर रीज़न क्या है और रीज़न सभी को पता भी है कि क्या रीज़न है, कैसे कैसे आए दिन वो प्रेशर को फेस करते हैं। यही वजह है कि अपनी सर्विस कंबाइन को लेकर के मेस से सत्यप्पा बाहर भागता है जब वो अपने अंदर मेस में फायरिंग करके आता है और भागता हुआ बाहर आता है, वहाँ भी वो फायरिंग कर रहा है, अंधाधुंध फायरिंग कर रहा है। दोस्तों, इसके बहुत सारे रीज़न हैं जिन पे लगातार काम हो रहा है। फैमिली से दूर रहते हैं, ऊपर से ड्यूटी का प्रेशर, आए दिन ऐसी जगहों पे वर्कशॉप होती हैं, उनको मोटिवेशनल लेक्चर उनके सामने प्रेजेंट किए जाते हैं ताकि वो चीज़ों को समझें। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो इंसान पे गुजरती हैं, वही जानता है। और वो जवान भी एक इंसान है, अगर वो सेना में है, अगर वो बीएसएफ में है या किसी भी अन्य फोर्स में है, जाहिर सी बात है उसके बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती हैं। लेकिन बात वही आती है कि आए दिन सत्यप्पा को गुस्सा क्यों आता है। दोस्तों, ये कंटेंट आपको कैसा लगा? मुझे आप मेरे कमेंट बॉक्स में अपनी राय देना ना भूलें। मुझे आपकी राय का इंतज़ार रहेगा। फिर मिलती हूँ मैं आपसे किसी और कंटेंट के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।